हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर अंजलि आज मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ इवकेयर फोर्ट कैप्सूल के बारे में। यह कैप्सूल है वो एक आयुर्वेदिक मेडिसिन है और ये किन किन बीमारियों में देते हैं, कितने समय तक इसको लेना चाहिए और कुछ ऐसी बीमारियां हैं जिनके साथ इसको नहीं लेना चाहिए, इन सब की जानकारी आज मैं आपको इस वीडियो में दूंगी। हिमालय की जो इवकेयर कैप्सूल है वो क्या काम आती है। सबसे बड़ी चीज़ है कि जो इवकेयर कैप्सूल है वो महिलाओं के लिए एक यूटेराइन टॉनिक का काम करती है, क्योंकि ये हमारा जो यूट्रस है उसको हेल्दी रखती है। साथ ही साथ में कि जो बहुत ज़्यादा पीरियड्स के टाइम पे ब्लीडिंग होती है या जिनके पीरियड्स बहुत ज़्यादा डिले आते हैं लंबे समय तक, जैसे कि एक दो महीने बाद में आ रहे हैं, या पीरियड्स के टाइम पे बहुत ज़्यादा पेन होता है। उसके अलावा जो हमारी एंडोमेट्रियम होती है, जो कि एक लेयर होती है यूट्रस की, उसको भी रिपेयर करने का काम करती है। साथ में जैसे कि हमारे ऐठन लाइक जो पेन होता है, मरोड़े टाइप में जैसे पीरियड्स के समय पेन होता है, उसके अंदर भी ये लाभदायक है। साथ में ये क्या करती है कि जो हमारे प्री मेंस्ट्रुएशन सिंड्रोम, जो कि हमारे पीरियड्स के सात आठ दिन आने से पहले ही कुछ महिलाएं होती हैं जिनको बहुत ज़्यादा पेन होता है, साथ में उल्टी दस्त जैसी शिकायतें रहती है, बॉडी में दर्द रहता है, चिड़चिड़ाहट रहती है, तो इस सब के अंदर इवकेयर फोर्ट कैप्सूल है वो बहुत ज़्यादा लाभदायक है। साथ ही साथ में बात करें कि जैसे कि पीरियड्स के साथ साथ में जिन महिलाओं को बहुत ज़्यादा लाइट ब्लीडिंग होती है या फिर जैसे कि पीरियड्स है वो इरेगुलर हो रहे हैं, कभी आ रहे हैं कभी नहीं आ रहे हैं, कभी समय से पहले आ रहे हैं या कभी टाइम के बाद में लंबे समय तक खिंच जाते हैं, इन सब के अंदर इवकेयर जो फोर्ट कैप्सूल है वो बहुत ज़्यादा लाभदायक है। साथ ही साथ में जिनको सफ़ेद पानी की दिक्कत रहती है, जिन सफ़ेद पानी की वजह से जिनको लुकेरिया बोला जाता है, उनको जैसे कि हाथ पैर में दर्द होना, शारीरिक थकावट या कमजोरी होना, इन सब के अंदर इवकेयर फोर्ट का बहुत अच्छा रिजल्ट देखा गया है। साथ में बात करें कि ये जो महिलाओं के अंदर पीरियड्स के टाइम पे जो ब्लीडिंग होती है उसकी वजह से जो खून की कमी की शिकायत बनी रहती है, तो जो इवकेयर कैप्सूल है वो हीमोग्लोबिन को भी बढ़ाता है। साथ ही साथ में जो फर्टिलिटी है उसके चांस को भी इंक्रीज करता है, क्योंकि हमारी जो एंडोमेट्रियम है उसको रिपेयर करता है और हमारा जो हार्मोनल जो डिस्टर्बेंस हो गया है उसको रेगुलर करता है। इससे जो फर्टिलिटी है या महिलाओं की जो प्रेगनेंसी कंसीव करना चाहती है उनके लिए बहुत अच्छा इसका रिजल्ट देखा गया है। साथ में बात करें कि जैसे ये इसमें जो कंटेंट होते हैं वो अशोका है, शतावरी है, लोद्र है, दसमूल है, चंदन है, गुड़ुची है, पुनर्नवा, त्रिकटु, त्रिफला, ये ऐसे बहुत सारे कंटेंट हैं जो कि वात शामक होते हैं। साथ ही साथ में वात शामक के साथ में ये हमारे पीरियड्स को रेगुलर करते हैं। हम बात करें कि अगर हमें इसे इस टैबलेट को कितने टाइम तक लेना चाहिए, तो कंटिन्यू हमें इसको दो से तीन मंथ तक इसको लगातार फॉलो करना चाहिए इस मेडिसिन को। अगर हम डोज की बात करें तो इसका एक एक कैप्सूल खाना खाने के बाद में सुबह शाम हमें लेना चाहिए। ध्यान रहे इस कैप्सूल को लेते समय हमें टाइम हमारा फिक्स होना चाहिए, जैसे कि हमें सुबह या शाम को ले रहे हैं, ऐसे नहीं बीच में कभी भी ले लिया। हमारा एक अच्छा रिजल्ट देखने के लिए हमें इसको एक टाइमली लेना चाहिए। साथ ही साथ में जैसे कि हमने खाना खाने के आधे घंटे बाद लेना चाहिए और आधे घंटे के बाद में लेने के बाद में भी हमें कुछ खाना पीना नहीं चाहिए, ताकि हमारी जो मेडिसिन है वो प्रॉपर रूप से वर्क कर सके। आई होप आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इसमें जब बात करें, स्ट्रिप के अंदर दस टैबलेट आती है, पिंक या लाइट पिंक कलर की इसकी कलर्स की टैबलेट्स होती हैं। इनमें हमें एक एक गोली सुबह शाम खाना खाने के बाद में लेनी चाहिए। इससे रिलेटेड अगर कोई भी क्वेरी है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you.